वीडियो में प्रॉपर लाइटिंग के लिए कौन सा ऑप्शन बेटर होगा, Umbrella light या फिर soft box? Hello everyone, this is Nidhi here. पिछले वीडियो में हम देख चुके हैं अगर हम Umbrella light यूज़ करते हैं तो उसका क्या आउटपुट होगा, पूरा सेटअप कैसे किया जाता है, ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं। अब अगर हमको थोड़ा सा अपग्रेड करना हो और जो लाइट है वो और अच्छे से हमारे वीडियोस में दिखे, प्रॉपरली विजिबल हो, तो उसके लिए अगर आपका बजट अलाउ करता है तो you can opt for soft box also. But उससे पहले I want you to see this video, पूरा आप रिव्यू देखिए, इसका आउटपुट कैसा है, इसके बाद ही आप डिसाइड करिए कि आपको Umbrella light लेना चाहिए या फिर soft box. तो अभी तक के मेरे वीडियोस में आपने देखा होगा जो मेरा light setup था उसमें मैं नॉर्मल ट्यूबलाइट्स ही यूज़ करती थी और बहुत ज़रूरत हो तो रिंग लाइट को यूज़ कर लेती थी, बट वो light setup सफिशेंट नहीं था, तो सोचा थोड़ा अपग्रेड करते हैं और आप लोग के साथ भी शेयर करेंगे कि अगर कोई एडिशनल लाइट लेना है तो कौन सी लेनी चाहिए। बट जब आप ऑनलाइन सर्च करते हो तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं और आप कंफ्यूज हो जाते हो। मेरे साथ भी वही हुआ, Umbrella light का एक ऑप्शन था, दूसरा soft box का ऑप्शन था। जब रिसर्च किया तो अलग-अलग व्यूज़ थे दोनों के, समझ में नहीं आया कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं लेना चाहिए, तो सोचा कि दोनों ही ले लेते हैं और देखते हैं किसका आउटपुट बेटर है। एक कंपैरिजन भी हो जाएगा, एनालिसिस भी हो जाएगी और आप सबके साथ जो आउटपुट है वो भी मैं शेयर कर दूंगी। तो, तो जल्दी से देख लेते हैं कौन सी कौन सी चीज़ों की हमें यहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम। यहाँ पर हम गोडोक्स का जो पैराबोलिक Umbrella होता है soft box का, तो उसको हम रिव्यू करेंगे। तो कुछ इस तरह की पैकेजिंग में ये आपको मिलेगा और ये है umbrella. Let's open this up. और ये जो हमारा नॉर्मल Umbrella है उससे थोड़ा सा डिफरेंट रहता है, पैराबोलिक्स इसका जो शेप है वो रहता है। So this is how it's going to look like. अंदर से ये कुछ इस तरह से दिखता है। ये एक चेन है यहाँ पर, ये सेट करने के लिए अभी मैं आपको बताऊंगी कैसे इसे सेट करना है। और इस तरह के का आप ये शेप देख सकते हैं, this is the parabolic shape. तो ये हमारा हो गया Umbrella soft box के लिए। अब इस soft box से जो लाइट आएगी उसको डिफ्यूज़ करने के लिए हमको ये मिल रहा है, इसके साथ में ही आता है ये गोडॉक्स की लाइट के साथ में। तो ये एक कवर, हम एक फिल्म कह सकते हैं, इस फिल्म को लगाएंगे जिससे कि जो लाइट होगी वो डिफ्यूज़ होकर हमारे फेस पर आएगी। अब इसके बाद बारी आती है इस होल्डर की। जैसा हमने Umbrella light के सेटअप में देखा था एग्जैक्टली वैसा ही यहाँ पर भी हम एक होल्डर को यूज़ करेंगे जिसमें हम लाइट को सेट करेंगे। और यहाँ पर आप चाहें तो सिंगल होल्डर भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसका जो डबल सॉकेट है उसको यूज़ कर रही हूँ जिससे कि लाइट प्रॉपरली आ जाए। ठीक है, single light will also do, not a problem. अब ये जो होल्डर है इसमें हम डायरेक्टली लाइट को कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर भी हमें क्या चाहिए होगा, एक adapter. तो यहाँ पर मैंने एक पेयर ऑफ adapter लिया हुआ है और इसे हम क्या करेंगे, इसमें इस तरह से दोनों में इन्हें लगा लेंगे। और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ये होल दिख रहा होगा, यहाँ पर आप इस ये जो Umbrella है इसको प्लेस करेंगे और नीचे से ये यहाँ पर इसको हम स्टैंड के ऊपर प्लेस कर देंगे। और ये एक हमारा Light stand है जो हमने लिया था और इस Light stand के ऊपर हमें क्या करना है, इस होल्डर को सेट कर देना है। So let me quickly show you किस तरह से ये पूरा सेटअप आपको करना है। अब इस Umbrella को माउंट करने के लिए इसे हम इस चेन से, इस गैप के थ्रू ऐसे आप पहले इस Umbrella को ऐसे निकालेंगे। यहाँ पर मैं दो एलईडी लाइट्स यूज़ कर रही हूँ नाइन वॉट की, और आप चाहें तो इससे कम लाइट भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है, लाइट को हम ऑन करते हैं। नाउ यू कैन सी कितना ज़्यादा लाइट का रिफ्लेक्शन यहाँ पर आ रहा है। तो ये जो रिफ्लेक्शन आ रहा है इसको डिफ्यूज़ करने के लिए ये जो हमें कवर दिया गया था प्लास्टिक का, इसको हमें यहाँ पर लगाना है। ये वेलक्रो यहाँ पर लगा हुआ है, इसको आपको यहाँ पर बस इस तरह से अटैच कर देना है। Okay, so now you can see जो अभी रिफ्लेक्शन इतना ज़्यादा आ रहा था थोड़ा सा वो डिफ्यूज़ हो गया है। अब इस लाइट को मैं प्लेस करूँगी अपने कैमरे के पीछे and then I will show you the output. तो अभी मैंने जो soft box है इसको प्लेस कर दिया है जो मेरा कैमरा है उसके जस्ट पीछे, और आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से जो लाइट है वो सब्जेक्ट पे पड़ रही है और कॉन्सेंट्रेटेड लाइट है। अगर आप फेस कैम वीडियोस बना रहे हैं तो इसके लिए तो ये बहुत ही अप्रोप्रिएट है, बट मेरे हिसाब से रिफ्लेक्शन थोड़ा ज़्यादा है और स्पेशली जब हम टीचिंग करते हैं तो बहुत ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए इतनी ज़्यादा लाइट हमारे आइज़ के लिए ठीक नहीं है। तो यहाँ पर क्योंकि मैंने डबल सॉकेट वाला होल्डर यूज़ किया है तो वो ना यूज़ करके मैं सिंगल होल्डर जो आता है उसको यूज़ करूँगी और बजाय दो एलईडी लाइट्स के एक सिंगल एलईडी लाइट यहाँ पर यूज़ करूँगी। उससे थोड़ा सा जो लाइट है वो थोड़ी सी कम आएगी, but that will be appropriate. Soft box और ट्यूबलाइट दोनों ही मेरे सामने प्लेस्ड हैं। एक soft box को थोड़ा सा मैंने लेफ्ट डायरेक्शन में रखा है, ट्यूबलाइट थोड़ा सा राइट डायरेक्शन में है, बट दोनों मेरे फ्रंट में है और ये जो आउटपुट है ये इन दोनों के कॉम्बिनेशन का है। अब जो आप आउटपुट देख रहे हैं इसमें मैंने क्या किया है, थोड़ा सा चेंज किया है। soft box में अभी जो मैंने डबल सॉकेट होल्डर यूज़ किया था उसको रिमूव करके सिंगल सॉकेट यूज़ किया है और जो एक एलईडी लाइट है नाइन वॉट उसी को यूज़ किया है और थोड़ा सा इसको पीछे प्लेस कर दिया है। soft box को कैमरे से अपने सब्जेक्ट से थोड़ा सा दूर प्लेस किया है। तो अब जो लाइट का रिफ्लेक्शन है थोड़ा सा कम है, बट स्टिल जो लाइट है ओवरऑल लाइट पड़ रही है सब्जेक्ट पे वो अप्रोप्रिएट है, प्रॉपरली आ रही है। और इस लाइट के साथ आप ज़्यादा देर तक भी काम कर सकते हैं, स्पेशली जब आप टीचिंग करते हैं तो लंबे ड्यूरेशन के जो लेक्चर्स होते हैं उसके लिए भी ये लाइट आपके लिए सफिशेंट है और आपके आइज़ के लिए भी अप्रोप्रिएट है। तो अभी जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको शो किया Umbrella light का सेटअप था, वो बहुत अच्छा था। बस उसमें क्या होता है, जो लाइट है वो स्कैटर हो जाती है, एक जगह कॉन्सेंट्रेटेड नहीं रहती है, तो वो टीचिंग के पर्पज़ से बहुत बढ़िया है। आप Umbrella light को यूज़ कर सकते हैं, उसे आपका जो बोर्ड है जिस पर आप पढ़ाएंगे उस पर भी प्रॉपर लाइट पड़ेगी और आपके ऊपर भी प्रॉपर लाइट आएगी। और वहीं आप अगर soft box की बात करें तो जो लाइट है वो कॉन्सेंट्रेटेड पड़ती है, वो स्कैटर नहीं होगी, जो सब्जेक्ट है उसके ऊपर ही पूरी लाइट कॉन्सेंट्रेट होकर पड़ेगी। तो वो दूसरे तरीके के वीडियोस, जैसे आप फेस कैम वीडियोस यदि बना रहे हैं तो उसके लिए वो एक अच्छा ऑप्शन है। और अगर आप थोड़ा दूर से प्लेस करेंगे तब भी जो लाइट है वो प्रॉपरली आपके ऊपर आएगी। और इसके साथ अगर आप एक नॉर्मल रूम लाइट भी यूज़ कर लेते हैं तो ओवरऑल जो Light Setup होगा वो बहुत बढ़िया इन्हांस होकर आएगा। अब दूसरी चीज़ है बजट। अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप soft box लीजिए, क्योंकि दो Umbrella light Diffusers जो मैंने लिए थे उन दोनों अम्ब्रेलास का जो प्राइस था वो विद इन 500 मुझे मिल गए थे, बाकी चीज़ों को यदि हम एक्सक्लूड करें तो। और वहीं सिर्फ soft box का जो Umbrella मैंने लिया है और उसके साथ जो फिल्म आई है इसका जो प्राइस है वो मुझे 1800 रुपीज़ पड़ा है। तो क्लियरली बहुत ज़्यादा डिफरेंस है प्राइस में। तो अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप soft box लीजिए, अदरवाइज़ जो Umbrella light है they are more than sufficient. और मेरे हिसाब से तो एक Umbrella light भी काफ़ी होती है अगर आप उसको पेयर करें एक ट्यूबलाइट के साथ में, रूम लाइट के साथ में, तो that is also sufficient. But if it is needed then you can go with two umbrella lights also. Well hopefully इस वीडियो से आपको थोड़ा एक आइडिया लग गया होगा कि दोनों लाइट का क्या आउटपुट है। एक एनालिसिस मैंने आपके साथ शेयर की, तो आप अपने बजट और रिक्वायरमेंट के हिसाब से देख सकते हैं कौन सा Light Setup आपके लिए बेटर होगा। आई होप इस वीडियो ने आपकी हेल्प की हो। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब आपने कर ही दिया होगा, और नीचे कमेंट करके बताएं कि कौन सा Light Setup आप प्रेफर करने वाले हैं। वेल, आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।